अब प्रमात्मा क्या कहते हैं कि जो अच्छी बेटियां अच्छी बेहन है और जो बुरी हैं उनका न्यारा न्यारा वर्णन किया है कि बदनारी से बचकर रहना चाहिए वो अच्छी नहीं होती और अच्छी माताओं के बारे में बहुत ही अच्छा वनन दिया है सत्गुर हेला देते हैं सुनियों संत सुजान बदनारी पास न बैठी ओ बदनारी आई खान नेनों का जर्बाहा करे खा लिये हैं हंस हाथों में धीला के इन डोब दिये कुलबंस उल्टी मांग बराये करे मंजन कर हैं गात मिठी बोले मगन होवे लावे बोविद गात माया काली नागनी अपने जाए खात कुंडली में छोटे नहीं सोबातों की बात बदनारी लंगर कामेनी जामे अंगन खोटे फासी डारे बाहे करे करे लाख में चोट बदनारी लंगर कामेनी बोले मदरे बोहोले फैट पड़े छोटे नहीं काड़े घूंगट जोले यह तो उन बुरी निकमी बेटियों के बारे मिरमातमन बताया है अब अच्छी माताओं का कितने कलम तोड़ बरनन करते है ग्रीब बोलोंगा निर्पक्स हो जो चावैसो की हीन के अपनी के और की सब ही बदनार मलीन बुरी यानि बद और चे अपनी हो चे दूसरे की वने कमी ही होती है अच्छी माताओं के बारे में क्या कहता है ग्रीब नारी नारी बेद है एक महली एक पाक पाक माने पवीतर सुद जाओ दरदुर ओप जेह जाको भरिये साख के जिसके पेट से दुरू जैसे मा पुरुष होए उनके उनकी साख्षी भरिये के ऐसी पुन्यात्मा होनी चाहिए माता ग्रीब कामने कामने बेद है एक महली एक पाक जाओ दर परलाद थे जाको जोड़ू हाथ जैसे जिसके पेट से प्रलाद जैसे पुन्यात्मा उत्पन हो इसी मां को प्रनाम करूं हाठ जोड़ू ऐसी भागवानात्माता को ग्रीब कामने कामने बेद है एक उज्वल एक गन्द जा माता प्रनाम है जा उपजे भरतरी गौपी चंद जहां पर गोपी चन भरत्री जैसे पुन्यात्मा उत्पन हुई उन माताओं को परनाम है बहुत अच्छी माताओं थी गृब कामनी कामनी बेदे है एक हीरा एक लाल दत गुसाई अव तेरे अनसुया के नाल के जैसे अब औरत औरत में बेदे है जैसे अनसुया जैसे महाशकी के उदर से और दत्ता तरे जैसे महाशकी का जनम हुआ ऐसी माताओं भी धन्न है गृब कामनी कामनी बेदे है एक रोज़्जम एक हन से जनक विदे ही अव तेरे धनमाता कुलबन से जिसके गर्ब से राजा जनक जैसी पुन्यातुना ने जनम लिया है वो माता धन्न है नारी नारी क्या कर रहे है नारी गुन्बव भेव जा माता कुर्बान है जा उप जे सुख देव नारी नारी क्या कह रहे है नारी कंचन कूप नारी से ती उप जे वह नामदेव से वह उप जैसे जिसके उदर से नामदेव जैसी महापरुष ने जनम लिया वो माता धन है नारी नारी में भेद है एक नकम्मी और एक ऐसे जिनोंने अच्छी आत्मा है जिनके उदर से पुन्यात्मा उन्हें जनम लिया ग्रिमना आरी नारी क्या कर रहे हैं नारी भक्त बिलाहा से नारी से ती उप जे धन्ना भगत रवीदास कि उन माताओं में बहुत अंतर है जिनके उदर से दन्ना भगत रवीदास जैसी महान आत्मा उन्हें जनम लिया ग्रिमना आरी नारी क्या कर रहे हैं नारी कंचन सीहिद नारी से ती उप जे बाजीद और फरीद नारी नारी में भेद है जिसके पेट से वाजीद जैसे महात्मा और फरीद शेख फरीद जैसे महापरसों ने जनम लिया वो माताओं धन्ने है ग्रिमनारी नारी क्या कर रहे हैं नारी में वह भात नारी से ती उप जेसी तलपुरी सुना थू ग्रिब नारी नारी क्या करे है नारी कु निर्टा है नारी सेती उप जे रामानंद पंथ चला है नारी नारी क्या करे है नारी नर्की खान है नारी सेती उप जे ये नानक बदनिर्वान है कहते हैं जिस माता के गरब से संत नानक जी जैसी महानात माउन जनम लिया ऐसी माताई धन है नारी नारी क्या कह रहे है नारी नरकी खान नारी से ती उप जै ये नानक पद निर्वन नारी नारी क्या कर रहे हैं नारी सरकुन बेहले नारी सेती उप जे दादू बगत हमेहले जिस माता के गरब से दादू जैसे महतमा ने जनम लिया संत दादू जी जैसे महतमा जन लिया उन माताओं में और उन बद नारीयों में कितना अंतर है ग्रिव नारी नारी क्या करे है नारी का प्रकास नारी सेती उप जेये नर्दमनी सेतास ग्रिव नारी नारी क्या करे है नारी नर्गुन देश ग्रिव नारी नारी क्या करे है नारी उल्लामाए ब्रम्भोगनी जोगनी आज है चरण कमलोलाए ग्रिव सबद सरू पी उतरे सत्गुर सथ कभी ही रहे दास ग्रीवदयाल है डिगे बनावे धीर अब कहते हैं इसी परकार ग्रीवदास साहईब निकम्य पुरुसों के बारे में बहुत अच्छा वर्नन दिया है जो निकम्य पुरुसे उनकी और अच्छे व्यक्तियों के बारे में इस संग में काफी दिन लिए तो पनह अपनों हमने अभी तक जो कथाएं कहाणियां सुनी थी वो तीन लोग के भगवानों की सुनी थी इस पुर्ण प्रमात्मा के तत्व ग्यान को से अप्रीचित होकर के हम इन्ही के रंग मरंग चुके थे अब हमने रहरा कर इस प्रमेश्वर की इस महिमा को सुनना है जिस कारण से हमारी बुझी उठकर उस प्रमात्मा में समा जावागी और फिर हम उसी के पास चले जाएंगे हमारा पूरन वोक्स हो जाएगा अब प्रमात्मा हमारे को कैस कितना लाब देता है कि हमरे तीन उतापों का भी नाश करता है यदि हमारे उपर किसी ने जंतर मंतर कर रेक्षा हो किसी ने गाल गाल रेक्षी हो या किसी के और सराप दे रेक्षा हो किसी देवतान ने पूरो जुनम का उसको भी प्रमात्मा कबीर जी की ये मंतर सक्ती जो ये दास आपको देगा कबीर जी की सक्ती से वो आपके तीनों ताप नश्ट हो जाएंगे और पूर्ण मुख्स पराप्त होगा और जैसे आपको पता चला कि वो दुर्भिक्स अकाल गिरा था मगर में उसको कोई भी टाल नहीं सकार ये कह दिया था कि ये भागिमा नहीं है तो प्रमातमा भागे से जाद अधिक भी अपने कोटे से आपको दे देता है आपकी रख्षा भी करता है आपके प्रार्वन अभी कोई आपती आनी है